हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि shine Olympiad dot com पर रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद आगे क्या प्रोसेस रहता है। आगे के प्रोसेस में जैसे कि आप अपने डैशबोर्ड को किस तरीके से एक्सेस करेंगे, आपके पैकेज के अंदर कुछ प्रैक्टिस मटेरियल आपको दिया जाता है, उन सब चीज़ों को आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं, आपको एग्जाम से जुड़ी अपडेट्स लेनी हो जैसे कि आपकी एग्जाम डेट क्या है, कब आप एग्जाम दे सकते हैं, सारी जानकारी के लिए सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र के अंदर shine Olympiad dot com को ओपन करना होगा। जैसे ही आप shine Olympiad dot com open करेंगे, ओपन करने के बाद आपको ऊपर की तरफ एक ऑरेंज कलर का बटन दिखाई देगा, लॉगिन बटन, आपको उस पर क्लिक करना है। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आपके पास आपका एक यूजर आईडी पासवर्ड होगा। जब आपने shine Olympiad dot com में रजिस्टर करा था तो एक आईडी पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर शेयर किया गया होगा। उसी आईडी पासवर्ड से आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपके सामने एक डैशबोर्ड ओपन होगा। इस डैशबोर्ड में सारी डिटेल्स आपको दी गई हैं कि आपका, आपकी प्रोफाइल आप मैनेज कर सकते हैं, आप अपने टेस्ट प्लान देख सकते हैं और कितने आपने टेस्ट किए हैं उसकी रिपोर्ट्स भी आप एक्सेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे ही डैशबोर्ड आपका ओपन हुआ है, डैशबोर्ड के अंदर आपको दिया गया है स्क्रीन के ऊपर कि आपने कौन सा प्लान लिया है और आपकी टेस्ट हिस्ट्री क्या है, आपका पासवर्ड, आपने कब रजिस्ट्रेशन करवाया, सारी डिटेल्स आपकी इस पैकेज के अंदर, इस डैशबोर्ड के अंदर दी गई है। डैशबोर्ड में सेकंड नंबर पे आप देखेंगे तो वहाँ पे प्रोफाइल का बटन दिया गया है। प्रोफाइल पेज के अंदर आपका नाम, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सारी डिटेल्स अपडेट रखी है। क्योंकि सारी डिटेल्स अपडेट रखना जरूरी इसलिए है क्योंकि जब आप इसका एग्जाम देंगे आपके नाम से एक सर्टिफिकेट जनरेट होगा, सारी डिटेल्स आपके मोबाइल नंबर पे, आपकी ईमेल आईडी पर आपको टाइम टू टाइम अलर्ट मिले, सारी डिटेल्स को अपडेट रखना जरूरी है। उसके बाद आपके पैकेज के अंदर आपने जो पैकेज लिया था, पैकेज के अंदर का कितने टेस्ट आप ले चुके हैं, पर डे की लिमिट क्या है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इसके अंदर मॉक टेस्ट दिए गए थे फाइव, जिसमें से चार टेस्ट स्टूडेंट अटेम्प्ट कर चुका है, तो यहाँ पे नंबर लिखा है। उसी तरीके से जब आपको टेस्ट करना होगा, इसका टेस्ट करने के लिए स्टार्ट टेस्ट बटन पे क्लिक किया और यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि कौन कौन से बटन से क्या क्या चीज़ों को एक्सेस किया जा सकता है। और आपने जो Olympiad का सब्जेक्ट लिया हुआ है, जैसे कि स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हम कि साइंस का सब्जेक्ट लिया हुआ है टेंथ क्लास का, और साइंस के सब्जेक्ट के अंदर कितने सेक्शन आते हैं, उसके कितने क्वेश्चन स्क्रीन में दिए गए हैं वो भी आपको यहाँ पे दिए गए हैं। जब आप सारी चीज़ों को पढ़ लेंगे उसके बाद आपने चेक बॉक्स पे क्लिक करके कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद एक लैंग्वेज का ऑप्शन दिया गया है कि आप किस लैंग्वेज में टेस्ट को देना चाहते हैं। आपके सामने जो लैंग्वेज के अंदर वो टेस्ट उपलब्ध होगा और सारी लैंग्वेज आपको स्क्रीन पर दिख जाएंगी। आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है अपनी लैंग्वेज कि आप किस लैंग्वेज के अंदर टेस्ट देना चाहते हैं। मैंने हिंदी सिलेक्ट किया और मैंने यहाँ पे टेस्ट स्टार्ट टेस्ट पे क्लिक कर दिया। आप देख पा रहे हैं कि टेस्ट की स्क्रीन ओपन हो चुकी है। टेस्ट की स्क्रीन के अंदर ऊपर की तरफ अगर आप देखेंगे तो एक टाइमिंग चल रही है कि आपको एक घंटे का जो समय मिला था उसमें से कितना समय अभी बच रहा है। दूसरी टाइमिंग भी अगर आप देखेंगे तो पर क्वेश्चन की टाइमिंग भी आपको यहाँ पे दी गई है कि पर क्वेश्चन आप कितना समय इसके अंदर लगा रहे हैं। आपको कोई भी किसी भी क्वेश्चन का आंसर देना है, आपने क्या करना है, रेडियो बटन पे क्लिक करना है, जो गोल सा बटन आपको दिया गया है उस बटन पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। उसी तरीके से आपको जो भी क्वेश्चन का आंसर देना है, अगर आप किसी बॉक्स पे आए, किसी क्वेश्चन पे आए, आप उसका आंसर नहीं दे पा रहे तो आपको रेड कलर के अंदर दिखाई देगा। आप बाद में भी चाहें तो उसका आंसर दे सकते हैं। इसी तरीके से आप सारे क्वेश्चन को यहाँ पे अटेम्प्ट कर सकते हैं। सारे आपको लैंग्वेज किसी क्वेश्चन में आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रहा, आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं या फिर किसी लोकल लैंग्वेज में देखना चाहते हैं, आप इजीली उसको एक्सेस कर सकते हैं। आपके पास एक सेव का ऑप्शन दिया गया है एग्जाम्पल के लिए, क्योंकि प्रैक्टिस का है कि अगर आप घर पे टेस्ट कर रहे हैं, बाई चांस आपको कुछ काम पड़ जाता है तो अपने अपने टेस्ट को उस समय पे टेस्ट सेव कर सकते हैं, ताकि बाद में जब आपको समय मिले आप उस टेस्ट को कर सकें। और आप जैसे ही यहाँ पे फिनिश एंड एग्जिट करेंगे, आपके सामने आपकी टेस्ट की रिपोर्ट्स आपको डैशबोर्ड के अंदर शो हो जाएंगे। तो दोबारा से पूरे डैशबोर्ड को हम चेक कर लेते हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया कि माय प्लान पे जाके आप अपने टेस्ट को स्टार्ट कर सकते हैं। अब आपने टेस्ट स्टार्ट कर लिया, आप अपनी सारी चीज़ों को कंप्लीट कर चुके हैं। तो टेस्ट स्टार्ट करने के बाद आप अपनी रिपोर्ट्स को किस तरीके से चेक करेंगे, आप देख सकते हैं कि जो पैकेज इस आईडी के अंदर दिया गया था उस पैकेज के अंदर चार पांच टेस्ट दिए गए थे, पांच में से चार टेस्ट स्टूडेंट कंप्लीट कर चुका है। अगर आपने टेस्ट को रिज्यूम किया हुआ है तो रिज्यूम टेस्ट का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। आपका जो सेव टेस्ट है आप उसको दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं। आप अपने टेस्ट की रिपोर्ट देखना चाहते हैं कि आपने पहले से लेकर पांचवें तक जितने भी टेस्ट किए हैं, हम कभी भी किसी भी समय लॉगिन करके अपने टेस्ट की रिपोर्ट को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि हम एक टेस्ट की रिपोर्ट को देख लेते हैं। ये जो टेस्ट दिया गया था इसमें दिखाया गया है कि टोटल मार्क्स 50 हैं और स्टूडेंट ने जो नंबर्स लिए हैं वो 32 हैं। इसी तरीके से आपके डैशबोर्ड के अंदर आपके अपने सब्जेक्ट के आपको नंबर्स दिखाई देंगे। यहाँ पे कुछ कलर कॉम्बिनेशन दिया गया है, जैसे कि साइंस, मैंने जो सब्जेक्ट लिया था वो लिया था टेंथ का साइंस। उसी तरीके से साइंस के अंदर लॉजिकल थिंकिंग एक सेक्शन है, अचीवर्स एक सेक्शन है। उसी तरीके से यहाँ पर दिया गया है कि किस सेक्शन के अंदर आपको कितने क्वेश्चन आपको आए थे और कितने आपने सही किए हैं, कितने आपने गलत किए हैं। और जो ग्रे कलर यहाँ पे दिया गया है उसका मतलब ये है कि आपने उन क्वेश्चन को छोड़ा है, उनको आपने अटेम्प्ट नहीं किया है। आपके हर टेस्ट में आपको एक लिमिट दी जाती है, जैसे कि आपने देखा था कि एक घंटे का समय आपको दिया गया था टेस्ट अटेम्प्ट करने के लिए। एक घंटे में से आपने कितना समय इसके अंदर लगाया है, आपका मैक्सिमम समय किस तरीके के क्वेश्चंस में लगा है। तो मैक्सिमम समय अगर आप देखेंगे तो जो आपने रॉन्ग आंसर दिया उसमें आपका मैक्सिमम समय इसका लगा है। उसी तरीके से आप सेक्शन वाइज भी अपना समय देख सकते हैं कि आपकी स्पीड ओवरऑल क्या है। अब सबसे इंपॉर्टेंट कि आपकी जो रिपोर्ट्स आपके सामने आई है, इसमें किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो करेक्ट आंसर दिए वो तो आपको पता था कि आपका करेक्ट आंसर है, लेकिन जो रॉन्ग आंसर है आपने ऑप्शन सिलेक्ट किया था कुछ आंसर है आपका इसका है कुछ, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं इसमें आपने सिलेक्ट किया था ऑप्शन नंबर ए, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर किस तरीके से निकाले गए हैं और आप देखना चाहते हैं कि आपने टोटल जो करेक्ट किए थे वो कितने हैं, आप सेक्शन वाइज भी इनको देख सकते हैं। इनकरेक्ट आपने कितने क्वेश्चन ऐसे थे जो आपने आंसर दिया था उनका आंसर कुछ और है तो उनका करेक्ट आंसर क्या है आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और कौन से क्वेश्चन ऐसे थे जिनको आपने अटेम्प्ट नहीं किया था उनका करेक्ट आंसर क्या है, आप ये सारी चीजों को भी यहाँ से चेक कर सकते हैं।
एक रिपोर्ट के अंदर आपको दिखाया जाता है कि आपकी ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या रही है, पर क्वेश्चन आपका कितना समय लगा है, पर जितने गलत क्वेश्चन आपने किए हैं उसमें आपका कितना समय लगा है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हैं और ओवरऑल परफॉर्मेंस को आप सेक्शन वाइज भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपकी प्रोग्रेस भी इस डैशबोर्ड के अकॉर्डिंग आपको ग्राफ के जरिए समझाती है कि पहला जो टेस्ट जो आपने लिया था उसमें आपके क्या मार्क्स आए हैं, दूसरे में और तीसरे में। आप जैसे जैसे टेस्ट बढ़ाते रहेंगे अपने, उसकी परफॉर्मेंस आपको ओवरऑल प्लस सेक्शन वाइज भी आपको डैशबोर्ड में दिखाई देगी। ये परफॉर्मेंस आपको Olympiad के एग्जाम में और आपकी अपनी लेवल को चेक करने में, अपने लेवल को बेटर करने में भी आपको काफी मदद करती है। इन सब चीजों के बाद आपकी रैंक आप देखना चाहें कि आपकी स्टेट वाइज और नेशनल लेवल पर क्या रैंक है इस प्रैक्टिस के दौरान, तो आपकी रैंक भी आपको डैशबोर्ड के अंदर दी गई है। डैश काफी इजी बनाया गया है, आप इसको इजीली अपने मोबाइल फोन पे प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, आप लैपटॉप पे प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, आप इजीली इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब इन सारी चीजों के बाद आपका जो मेन एग्जाम होगा, मेन एग्जाम आपका कहाँ होगा, उसके लिए जब आप डैशबोर्ड को लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपके माय प्लान वाला जहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, जहाँ पे आप, जहाँ पे आपका पैकेज लिखा है कि आपने कौन सा पैकेज किस सब्जेक्ट का लिया था, उसी पे आपको वहीं पर ही आपको एक ऑप्शन मिलेगा जब आपका टेस्ट स्टार्ट होगा, आपका टेस्ट कब होगा, उसकी डेट्स क्या हैं। तो उसके लिए आप वेबसाइट पर नीचे की तरफ देखेंगे तो shineolympiad.com पर नीचे की तरफ डेट शीट का एक ऑप्शन दिया गया है, वहां पे पूरी लिस्ट दी गई है कि किस कौन सा एग्जाम किस दिन ओपन है। तो इसमें क्या है कि मैक्सिमम एग्जाम हमारे तीन से चार दिन के लिए ओपन किए गए हैं। तो आप सुबह नौ बजे से लेकर शाम को छह बजे तक किसी भी दिन ओपन करके अपनी डेट्स के अकॉर्डिंग आप वेबसाइट पे लॉगिन करके अपने डेस्कटॉप या लैपटॉप में लॉगिन करने के बाद आप अपना एग्जाम दे सकते हैं। बाकी अपडेट्स आपको इस डैशबोर्ड के अंदर मिल जाएंगी और अगर कोई भी बदलाव किया जाएगा किसी भी चीज के अंदर कुछ अपडेट्स आपको नोटिफिकेशन होगी तो नोटिफिकेशन का आइकन भी यहाँ पर दिया गया है, आप इस पर क्लिक करके इस नोटिफिकेशन को भी चेक कर सकते हैं। अब जैसे कि हमने मैंने आपको शुरू में बताया था कि इसमें कुछ वीडियोस भी आपको दी गई हैं, वीडियोस को कैसे एक्सेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस में आपको मदद करेंगे। आपके डैशबोर्ड में एक YouTube का आइकन आपको दिया गया है, जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपको Shine Olympiad का YouTube का चैनल ओपन होगा। उस YouTube चैनल पे कुछ वीडियोस आपको दी गई हैं टॉपिक वाइज, आप इन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। आप किसी भी समय अपने मोबाइल पे अपनी इन सारी चीजों को एक्सेस कर सकते हैं। ये वीडियोस आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, इन वीडियो को समय निकालकर एक बार जरूर देखिए। तो ये था पूरा प्रोसेस shineolympiad.com पर। अगर आपका कोई भी डाउट है इस डैशबोर्ड में किसी भी पेज को लेकर, आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या हमारी टीम से हमारे नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।